नवश्कार दोस्तों, प्रेमा कुकिन में आपका स्वाधात है। आज की रेस्पी हमारी है सामबर बनाना। तो सामबर बनाने के लिए दोस्तों पूरी वीडियो देखा। drones तब भी समझ में आएगा आपिती है। दोस्तों देखिए क्या क्या चीच हमें चाहिए तो सांबर बनाने के लिए देखिए इधर में ये बींस ले ली हूं सभी सब्जिया चाहिए मगर थोड़ा थोड़ा चाहिए तो देखिए थोड़ा सा मैंने दोठो मैंने बींस काट लिया है एक दोठो मैंने बिंडी काटी ह हों और देखिये कज़ कुदूरून है के सईजन है और बयगन है गाजर कप दु है कॉंध। और और अधकी मॉक्वां करने द५ज में बामें थानत को मिलॉयक्त The सबसे में प porn ये तीन कप पानी डालेगे और टूवरडाल में still當्या शुचता मगया। 3 पाणि है को दो हैं करदार अब शुक्ता लोगे तॉचकी दो देएमिन और तुर दाला घब एकट व्यार मरते हैं क्रेस लर्बाइब है इसको थोड़ा पानी अब इसमें धूड़ेतों हल्दल सेट में डाल करिए हैं देखे धाल में नाल दीते हैं अब मैं सब्जी रख लेती हूं तरba से में इस तरह से कुहँरा डाल दिया है NOW इस तरह शीद डाला है तो इस पर हम टाला दीक है यह घुख काजर गाटते हूं बैगन को है अभे हम तीन फली थी गंज का थे बीस भी काट दिए हूं इसमें अब ऊपर से बीन्स डाल दूंगी कि इसके उपर मैंने एक कुदरून डाल दूंगी एक कुदरून है अब एक इसके ऊपर हम भिंडी डाल दूंगी देखे सभी सबज हैं डालने हो। नगा नहीं है। इसके उपर drip correct जो पाने सब 야प। नमाटर डालने श्यानी हूं। रहाई है। यह अदिकना डालने हैं। इनको भी हम दाल कुकर में ही डालूंगे अभी देखिए कुकर में हल्दी और नमक हिंग डाल दीए अभी दाल है तो दाल को मैं शाइट कर दूंगे इस थोड़ा सा शाइट करके इसको दाल को इस तरह से अब यह जो है जो हमने यह काटी हो पूरा इसको हम इसी में शिप्ट कर देंगे इस तरह से इस तरह से शिफ्ट कर देंगे अब हम धक्कन लगा लेते हैं अब हम इसको सब्जी को कुकर में शिफ्ट कर दिया है अब धक्कन लगा के एक सीटी खाली एक सीटी लगा करके सब्जी हम निकाल लेंगे वापस देखिए दाल भी चड़ा दिया इसी में चाहिए मैंने सबजी भी डाल दी हूं कूकर में अब इसको एक सीटी आने तक में वेट करूंगे एक सीटी के बाद हम इसको निकाल लेंगे सब्सक्राइब कि अपने आप निकल जाएगी इसके बाद धकन को खोल के देख लेते हैं इस तरह से हमारे सब्सक्राइब निकाल लेते हैं फिर दाल को देखते हैं कि दाल हमारी कैसी बनी है पहले हम सब्सक्राइब निकाल लेते हैं दाल हमारी एकी सीटी में ये दाल भी गल गई है ता अब हम इसको इस तरह से मिला लिया है दाल को अब हम इसमें जो सब्जी है उबली हुई उसको में डाल देते हूँ इसको मैं इसने तरह देखें सब्जेमें भी पानी आगए है डाल में का पानी पुरा सब्जे में आगया मैं इसी कुछ May Sumie सब्जी हमारी अच्छे से पक गई है आब हम जो भी इं इनिन फॐ अब इसमें डालें ग़ी एक उबाल आजा यह मैं करके इसके बाद सब डालें आजा तो हम इसमें मसाला डालेंगे और यह पानी भी गरम एक कप करके रखते हूं ज़रोत पड़ेगा अगर सुखा लगए तो हम डाल देंगे पानी नहीं तो रहा है इसमें उबाल आने के बाद ही मिली डाला इसमें हमने डाल दिया है थोगा सा खंगार के इसको पानी और करण तरह से अच्छा है तो कियोंकि सब्ची डालने के बाद राखता है तो हमेशा इस तरह से अच्छा है अब ही हमने सामर पाउडर नहीं डाले हूं अभी इसी तरह हम इसको पका लेती है थोगे इस एक उबाला और आने देती है अच्छे तरह से अब इसको भी हम एक उबालाने देते हैं सांबर मसाला लाश्ट में इस लिए डालते हैं कि ये सांबर मसाला भूना हुआ होता है और बाद में अब इसमें थोगा हिंग डाल देते हैं थोगा ही डालेंगे हिंग क्योंकि हम पहले भी हिंग डाली है और थोगा में तड़के में डालूंगे हिंग तो अभी एक उबाला बहुत हैं एक बहुत आसानी से बन जाता है अब ये कुंब देते हैं अभी देखिए हमारा सांबर अच्छे से तयार हो गया है अब हम आपको शौब करके दिखाद ध्यार रखिएगा इसमें इमली डालते हैं तो नमक कम पड़ जाता है नमक इमली से ज़्यादा चाहिए तो नमक टेस्ट कर लें इसी पर टेस्ट कर लेंगा नमक तो थोड़ा सा डाल करके एक उबाला और ले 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 और यह बराबर है तो कोई बात नहीं जबी डाला नमक मिर्ची उबाल जरूर लेनी तक दिखाते हैं शव करके तड़का लगा लेते हैं इस तरह से दोस्तों आप जरूर बनाए जरूर ट्राइब करने एक बाद हमारे सब्सक्राइब करें वेल आइकन जरूर दवाएं कि ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊ आप तक सबसे पहले पहुंचे अब हमारा सांबा तयार हो गया है अब हम इसको आपको तड़का लगा की दिखाते हैं यह देखिए तड़का लगाने के लिए मैंने कली पत्ता ले लि यह चांब द्बचेए लुए शब्सक्राण लगें जिएर को दर्देशना अब मिर्ची नोạtर से अब यह मैं हम बंद और siya को बंद कर देंगे घृस मीरस करना कि बढ़नए की लिए और बहुत तेज शओन करने बाद करेफिए और करता एंसको नोईे 6 गान करने तंब sap हर परदिया में कघई पत्ता हो गया है अब हम इसमें देखे थुदी से लाल मिर्ची रखी हूँ ताकि huis कलेर बहुत अच्छा आजा उधे युद थोड़ा सा लाल मिर्ची डाले नाल मिर्ची झाभी भी डालने आप गयश डंद करके ही ढालने तहों वही तेस्ते बित्व जलण काला हो जाएगा तो चली ये अब हम तढ़का डाल लेते हैं ये इसोर से धग्शा बिए अच्छा है धोगा तड़का चब्सकी रही ँदाले कि पूर बनाकर होती है हमारा सांबर हमारा सांबर तयार हो गया सांबर बनाने में ज्यादा टाइम नहीं लगा है कुल मिला करके एक कप हमारा दाल है चार कप पानी डाली हूं मैं पूरा इमली पानी जो भी सब मिला के चार कप पानी डाला है इसे ज्यादा हमने पानी नहीं डाला है और हमार सांबर बिल्कुल मेडियम हुआ है तो आप जरूर बनाए जरूर ट्राइ करना अगर हमारा यह सांबर आपको अच्छा लगए तो लाइक करें सस्क्राइब करें शेयर करें कॉमेंट करना ना भूलें धन्यों